हेलो एबरीवान वेलकम टू आरेजी क्लासेज कैसे हैं आप सारे के सारे आई विश आप सारे के सारे तंदूस्तों सो आज की क्लास में हम मैथमाटिक्स का एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक शुरू करने वाले हैं और खतम भी करेंगे इतना डिटेल में घुसकी नहीं पढ़ाया जाता है और जब डिटेलिंग की बात आती है तो बारवी के बात चाहिए आपकी ग्राजेशन हो कहीं भी तो आप लोग अठक जाते हों क्योंकि माक्सिमम बारवी में हम बहुत सारी चीज़े उपर-उपर से पढ़के आते हैं एक अबस् youngest हे अधे है तो इन सब बातों पे बना जाते वहें ना यह टॉपिक पहां पल्लोक और वह जो बदा यूसफुल टॉपिक है ग्राजिशन की बात करूँ चाहे Economics honors हो, Mathematics honors हो, Statistics honors हो चाहे आप obviously BBA बगरा कर रहे हों अगर आपके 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 mathematics है तो ये वाला topic आपको definitely मिले जाएगा प्लस पोस्ट ग्राजिशन के जितने भी entrances होते हैं चाहे IT jam हो चाहे economics entrance हो, चाहे basically IT का कोई और हो, मतलब jam का कोई और हो, stats हो, mass हो, कुछ भी हो वहाँ पे इसको पूछा जा सकता है ठीक है, MSC mass की त्यारिया आप कर रहे हो, MSC stats की त्यारिया आप कर रहे हो, वहाँ पे इसको पूछा जा सकता है तो ये छोटा सा वीडियो आज की class का, max to max, अगर में बोलू, आदा घंटा, I don't know, आदे घंटे जा सकता है, उससे पहले भी कताम हो सकता है, मुझे अभी नहीं पता क्योंकि त्यारिया आपके इन सारे पेपरों की तैयारी के लिए, आपके सारे फंडे क्लियर करतेगा, ठ ठीक है, because मैं जब कोई topic पढ़ाता हूँ, मुझे ऐसा लगता है, कि जब तक अंदर घुसके ना पढ़ाए जाए, मजा नहीं आएगा, नहीं बच्चों को और उपिस के मुझे दो आएगा, ठीक है, so let's start, मेरे साथ heading डाले सारे के सारे बच्चे, everyone, lagrange, mean value theorem को, ठीक है, इस ठीक है, यह theorem के uses की बाद आज हम नहीं करेंगे, ठीक है, यह theorem क्या है, और कैसे, यह theorem proof करने को exam में पूछी सा सकती है, उसकी बाद हम करेंगे, ठीक है, not the uses, तो, lagrange, mean value theorem, this theorem says, that, अगर आपके पास, y बराबर fx एक function दे रखा है, ठीक है, और यह function, बहुत important दो property को hold करता है, क्या-क्या, पहला, f is continuous on some close interval a से b, and f is differentiable on some open interval a से b, अगर किसी भी function में, यह दो condition, simultaneously hold कर जाती है, किसी particular interval की बात करें, then, there must, exist, at least one c, चोकि लाई करेंगा, a से b के बीच में, such that, f-c is nothing but fb minus fa upon b minus a, देखो, किताबों में, अगर किसी ने 12 में पढ़ी होगी, तो वो इतना रट्टा मार के आगया होगा, और थोड़ा से लिग दिया हो, कब continuous होता है, कब differentiable होता है, यह सब वो पढ़के आया होगा, बट बात अभी वो 12 में जो आपने पढ़ा है, उसकी नहीं है, बात है ग्राफ, क्या कहते हो, मालू, मैंने कुछ, इस तरीके का ग्राफ बनाया, यह A है, और बचो यह B है, ठीक है, this is A, this is B, now, यह पूरा फंक्शन, A से B के बीच में, इंक्रूडिंग A, B, continuous है, और A से B के बीच में, differentiable है, कुछ बच्चे कहते हैं, सर, यहां पर आपने close bracket क्यों नहीं लगाया है, तो I believe आप सारे बच्चे differentiability का meaning जानते होंगे, कि फंक्शन कभी भी corner point पर differentiable नहीं होता, क्योंकि corner point पर you can have infinite number of tangent, ठीक है, क्योंकि LSD, RSD में से की exist करेगा, that's why also, ठीक है, अच्छा, अब यह function पूरी तरह continuous भी है, पूरी तरह differentiable भी है, देखो, मज़ा आने वाला आप, जानता देखना, क्या करो, इस में, मैंने इस corner point को add कर दिया, मतलब इन दोनों को मैंने जोड दिया, यह जो मैंने बनाया ए ग्राफ, यह y बराबर fx का ग्राफ है, जो कि continuous or differentiable है, ओके, now please have a look, इसके बाद, इसमें क्या बोला गया, कि भाई, जब function continuous differentiable होगा, तो ऐसा तो हो गई होगा, कम से कम एक ऐसा c आएगा, such that f dash c is equal to f b minus f a upon b minus, इस पर मैं बाद में आता हूँ, पहले मुझे बताओ, जब मैं corner को जोड के, एक line segment ब कोई ना कोई ऐसी line होगी, और दिकर, tangent line, I can say that, कोई ना कोई कैसी tangent line होगी बिटा, जो tangent line, इस line के parallel होगी, ठीक है, हो सकती है, somewhere here, मतब अगर आपको parallel नज़र ना रही हैं, तो आप बना ले ना, ठीक है, मेरी थोड़ी drawing खराब है, fine, यह और यह parallel है, जिस x पे, यह tangent मैंने खीचा, उस x को c माल लिया, a और b के बीच में definitely कम से कम कोई ऐसा एक c लाई करेगा, जिस c पे function पे, अगर curve पे tangent मारा जाएगा, वो tangent definitely corner वारी line के parallel होगा, हमेशा ऐसा exist करेगा, जब continuous और differentiable दोनों है, तो, ठीक है, तो, अगर मैं बात करूँ, f is continuous हो गया, f is differentiable हो गया, and there must exist at least one c, यह जो condition यह कैसे लिखी, यह बड़ा simple है, बचो, एक बाद बताओ, जब यह दोनों line आपस में parallel है, तो, slope equal होती है, ठीक है, अगर मैं बात करूँ, यह tangent line है, at c, तो, इसकी slope क्या होगी, slope of tangent क्या होता है, diva by dx, which is f'c, मैंने क्या बताया, at x equal to c, which is this only, what about slope of this line, as you can see, this is a corner point a, इस पे y f of a है, and this is b, इस पे y f of b है विटा, तो, आप लोग के पाद जो मैंने line खिची है, इसकी slope क्या होगी, slope of line क्या होगी, y2 minus y1 upon x2 minus x1, fb minus f है upon b minus, बहुत simple fund है, अगर कोई function पूरी तरह contains, differentiable है, किसी interval के अदर, तो definitely उनके corner को जोड़के, जो line segment बनेगी, वो line segment, ऐसा कोई tangent, definitely occur, करेगा ही, करेगा, on the curve, जिस पे वो parallel होगी, that's all, this is all about, rules theorem, sorry, mean value theorem, rules theorem भी है, अभी आने वाली है, ठीक है, mean value theorem, लागरें, mean value theorem, ठीक है, लागरें भाई सापने, का नाम आई जाता है, कहीं ना कहीं, fine, so, कुछ बच्चे कहते हैं, सर, आपने at least one C लिखाए, यहां तो A की C आ रहा है, कि एक से जाधा C अकर कर सकते हैं, आप ऐसा कोई diagram बना के दिखाओ, I'll show you बच्चो, देखिए ज़रा ध्यान से, अगर later, suppose, यह A है, यह B है, कुछ इस तरीके का diagram बने माल ल अब मुझे बाब बताओ, इस पे जो parallel आ रहे हैं, tangent, एक tangent somewhere यहां parallel आ रहे है, एक tangent somewhere यहां parallel आ रहे है, थोड़ा सा अच्छा बना ले ना, तो यह sum C1 हो गया, और यह sum C2 हो गया, ठीके ना, fine, सारी तीनो लाइन parallel है, बड़ा simple ना, फंटा है, तो इसमें एक C नहीं, इसमें graphically समझाना थोड़ा ज्यादा better रहता है, ऐसे numerically paper में ज्यादा पूछे जाता है, बड़ ग्राफिकली आपको मैं ज्यादा clear करूँगा समझा के, ठीक है, numerical एक बहुत है, उसके बाद आप कर लोगे, छोटे बच्चे हो नहीं, maximum graduation वाले या 12 वाले बच्चे वीडियो देख बनना पागल हो जाओगे, अभी पहले इतना देख लो, मुझे पता है तुम्हाला दिमाग चला रहे तो आता है, चला लिए बढ़ते हैं, ठीक है, मैं प्रे करूँगा तुमना समझ में आ जब तक तो पूरी देखो वीडियो, आगे देखो ब्लीज, ओके, तो आगे ठीक है, ठीक है, ठीक है, अब सबसे पहले तो यह चेक करो, कि वन से टू के बीच यह continuous है यह differentiable है नहीं, अच्छा यह पूरा का पूरा polynomial function है, यह पूरा का पूरा polynomial function है, ठीक है, पूरी फंक्शन की domain क्या होते है, all r, तो अगर बच्चो और अपनी domain पर function हमेशा क्या होता है, continuous होता है, तो बच्चो अगर function r पर continuous है, मतलब r इसकी domain है, तो यह भी तो polynomial, polynomial function हर r पे differentiable भी होता है और continuous भी होता है hence it is continuous on 1 से 2 के बीच second it is differentiable on open it fine फिर वोई लाइन लेकिंगे at least 1C belongs to 1 से 2 के बीच such that F-C is equal to F2 minus F1 upon 2 minus 1 क्योंकि बच्छो A1 है और B2 है F-X कितना है आप लोगे पास एक कोशन में बहुत systematically करा रहा है आपको 2X तो F-C कितना हो जाएगा आपके पास 2C इसे मैं गर equation 1 दूँ तो in equation 1 F-C is 2C F2 कितना है बिटा मेरे पास F2 2 डालो इसमें 2 का square 4 F1 1 और 2 minus 2C is equal to आगया कितना 3 और C आगया 1.5 द्यान देना यह verify तब होगी जो C आ रहा है वो A और B के बीच में लाए करना चाहिए ठीक है Fine अगर आप इसको थोड़ा सा Diagramatically लिए देखना चाहते हो तो Diagramatically लिए देख लो आप सबको पता है X square का diagram ऐसा होता है अगर आप देखोगे यह 1 है और यह 2 है तो इनको जोड के यह रा line segment और यह tangent इस पर parallel आ रहा है और यह 1.5 है चीक है This is the way to solve the question तो यह असान है solve करना यह आप कर सकते हो यही pattern आपको almost आज जगा follow करना बस जब आप continuous or differentiable लिखोगे तो आप please reason ज़रूर देदेना कि तुम इसे continuous differentiable इसके अंदर क्यों मान रहा है जैसे आप लोग को अगर domain range निकालने आती है continuity बता कैसे चेक करते हैं differentiability बता कैसे चेक करते हैं तो आप इस तरीके से इसको कर लेना ठीक है बचो आगे देखते हैं आगे क्या करें question definitely अब जैसे यह वाले सवाल है ओ ओ स्वारी अब मैं कुछ को सवाल diagramatically कर दूँ बचो थोड़ा सा तुम देखोगे है बस इतना मौत है अगर आप देखोगे fx equal to root 1 minus x square ध्यान से रेखना y is equal to root 1 minus x square यह यह ने मेरे पास अब इसमें LMV hold मतलब logarithm mean value theorem hold करानी है सबसे पहले तो यह 1 minus x square है मैं तुम बता रहा हूँ जब तुम इससे solve करोगे तुम इसको क्यों निखोगे कि यह इस interval में continuous or differentiable है अगर आप तुम इस function की domain निकालोगे तो आप सब को पता है यह होता है 1 minus x square greater than 0 तो इससे interval जो आजाएंगे I think minus 1 से 1 आजाएंगे यह function की domain है function अपनी domain में हमेशा continuous होता है क्या बोल रहा हूँ है function अपनी domain में हमेशा continuous होता है तो तुम इसको इस तरीके से कर सकते हो कि अगर इसकी domain यह है और हमें इसमें चेक करना है तो 0,1 is the subset of this तो if the function continuous is minus 1 से 1 then it is also continuous in between 0 to 1 भाई अगर minus 1 से 1 के बीच including minus 1 and 1 function continuous है तो उसके बीच के interval में तो continuous होगा ना एक interval के अंदर अगर function continuous है तो उसके बीच वाले पार्ट में बी उन्हें लगता भी LSD, RSD से करना है but अगर कोई single function होता है बचो तो उसकी differentiability चेक करने का reason क्या होता है उसकी differentiability ऐसे चेक करते हैं आप उसका derivative कर लो इसका derivative क्या आएगा minus 2x upon में this ही आएगा तो जैसे function continuous का होता है वो x जहाँ पर function defined हो मतलब function के domain ऐसे ही function differentiable का होता है वो x जिस पर derivative defined हो मतलब derivative मतलब f dash x की domain so f dash x की domain कैसे है denominator वाला जो time of positive होना चीए square root में दे रखा इसलिए तो इसकी domain आएगी minus 1 से 1 तो इसका मतलब derivative इसके बीच में मतलब derivative इसके बीच में defined है derivative इसके बीच में defined है इसका मतलब क्या है function इसके बीच में differentiable है जिन x से derivative defined होता है बच्चो या मैं ऐसे बोलूँ वो x जो की derivative की domain होती है आप चाओ तो दुबार आप इसको सुन लेना x की वो values जो derivatives की domain होती है उन x की value पे function differentiable कहलाता है तो इस पे function differentiable कहलाएगा और again अगर इस पे differentiable कहलाएगा तो इस पे भी differentiable कहलाएगा ठीक है बट जब differentiable इस पे लोगए तो 0,1 open bracket में लेना क्योंकि हमें diagram सरिफ 0,1 से बनाना है तो इसका मतलब क्या होगा ओगा ओगा ओगार में count हो जाएगे ठीक है तो आप ऐसे इस में लिक सकते हो since the domain of the function is minus 1 से 1 ठीक है so function is continuous on minus 1 से 1 hence it is also continuous in 0 to 1 because 0 से 1 is the subset of 0,1 interval is the subset of minus 1,1 वाले interval similarly differentiable कैसे बोलोगे function is differentiable on minus 1 से 1 because in between minus 1 से 1 derivative is defined hence function is differentiable in between minus 1 से 1 and it is also differentiable in between 0 to 1 because 0 से 1 is the subset of minus 1 से 1 ये लिखो गया direct differentiability और continuity लिखके मत आ जाना please reason explain करना अगर examiner तुम से बोलता है पूरा solve करके दिखाओ जो की chances है ऐसे ही पूछेगा objective-based सवालों में इतनी detailing उनकी जरूत नहीं पड़ेगी आप लोगो पता होना चाहिए तो continuous differentiable हो गया उसके बाद हम अपनी f-c वाली condition देखेंगे so f-c वाली condition के लिए बड़ा simple है ये f-x है तो f-c कितना हो जाएगा minus c root 1 minus c square fb f1 f1 कितना है 0 f0 कितना है 1 b minus a ठीक है तो minus c root 1 minus c square is equal to 1 squaring कर लोगे तो ये बच जाएगा 2c square equal to 1 c आजाएगा plus minus 1 by root 2 अच्छा plus minus 1 by root 2 में से हमें वो लेना है जो domain के इंदर लाई करेगा तो 1 by root 2 domain के अंदर आएगा 0 से 1 के बीच में तो c अगर इसके बीच में लाई कर रहा है hence lmv यानि lagrain mean value theorem is verified ठीक है एक question मैंने तुम्हें बहुत detailing में समझा दिया अब तुम्हे continuity differentiability नहीं आता तो मैं क्या बोलूँ बहुत आना चाहिए न आप लोगस के लिए ठीक fine और अगर मैं इसको diagramatically भी बना के दिखाना चाहूँ आप लोगों तो मैं आपको diagramatically भी दिखा ज़ता हूँ देखना ध्यान से diagramatically बनाने के लिए इसको y मान लेता हूँ मैं fine squaring कर लेता हूँ तो यह kind of circle बन जाएगा है न बट circle में भी मुझे ध्यान रटना है वाई original में यह था तो वाई positive होगा मेशा तो वाई positive circle में कहा होता है यहां और यहां होता है semi circle kind of but मेरे interval 0 से बन है ठीक है तो मेरे diagram सिर्फ इतना आएगा वसे इतना भी आ सकता था क्योंकि y positive है square root की form में आ रहा है तो अब यह वो tangent हो गया और यह somewhere 1 by root हो गया diagramatically भी check हो गया अच्छा tangent अच्छा यह भी ले लो जो parallel है दोनो parallel है बिसीकलिए sorry I didn't join corner join करे ठीक है x के 0 पर y 1 है और x के 1 पर y 0 है यह corner join करे आप मुझे क्या ऐसा tangent चाहिए होते है जो इस line के parallel होगा तो वह ही निकल के आठा है that is all I hope clear हो सबको similarly c part की अगर मैं बात करूँ which is fx equal to 2 by x into 2 to 6 उसमें भी आप देख सकते हैं यह हर जगा continuous है except 0 तो 2 से 6 से बीच continuous हो गई होगा इसका derivative minus 2 by x square आएगा वह भी हर जगा defined है except 0 तो इस पर differentiable होगा यह होगा तो बड़ा simple है फिर सब्सेट है ऐसे ही पेपर में करोगे आप लोग प्लीज हाँ उसके बाद जीरो से चार वाली प्लीज होगा इसका डाइग्राम भी easy है बनाना बच्चो वाइज इकल टू 9 प्लस x square है तो y square इकल टू 9 minus x square y square minus 1 second plus है minus x square equal to 9 this is the kind of hyperbola ठीक है तो hyperbola में यह स्रिप उपर बनेगा क्योंकि y positive है ठीक है और यह कुछ इस तरीके से बन जाएगा मेरे ख्याल से जाता है मुझे लगता है x को 0 डालेगे y plus minus 3 तो 3 वाले पर बनेगा बस हाँ और अब अगर मेरे इंट्रोल गए जीरो से फ़ोर पच्छो यह रहा यह और यह रहा टैंजिंट देखो ला करा नहीं सील है तुम लोग प्लीज सी निकालने ना उस मैथर जो मैंने पहला सवाल तुम्हें पूरी तरीके से कर रहा है ठीक है आई होप तुम सब को LMD इंडिकेटेड इंट्रवल एक्स्प्लीन वाइं ड्रॉदी ग्राफ्स अव दिस फंक्षन यह फंक्षन बेसी कली क्यों इसमें LMV होल्ड नहीं कर रही है मुझे बताना है बहुत असान है बच्छो बहुत ज़रा असान ध्यान से रेखेंगे एक्स की पावर टूबाई थर में अगर आप च्क करो इसकी डुमें वह तो अगल आ रहे है ठीक है तो गन्तिनस हो यहाया इसका डेल टेवी करूंगा तो इसका डेलिटेव रहा है टूबाई थरी टो बाई थरी एक्स की पावर टो तो इसका मतलब है derivative कहां का defined है हर R पे बट 0 को छोड़के बट इस interval में 0 आ रहा है तो इस interval के अंदर function differentiable नहीं है तो अगर function differentiable नहीं है तो हम LMB पे आगे बढ़ेंगे इस function is not differentiable hence LMB does not hold that's all बाकी ग्राफिक लिए अगर आप चेक करें तो ग्राफ x की पार 2 by 3 का कुछ इस तरीकी से होता है ऐसा kind of चिडिया time ये minus 1 हो गया ये 1 हो गया ये मैंने जोड़ा इसको जोड़ने के बाद ये parallel बन सकता है tangent बट एक tangent नहीं बहुत सारे tangent बन सकते हैं function ही differentiable नहीं है तो मैं कैसे unit type of tangent बनाओ जो मैं इसके parallel दिखा दूँ तो इसलिए इसमें LMB hold नहीं करें ठीक है similarly x minus 3 0 से 5 अब x minus 3 तो obviously हर जगा continuous है modulus function है कई भी non defined होता नहीं but mod x minus 3 कहाँ पे differentiable नहीं होगा अगर आप सबको थोड़ा सा याद हो mod x minus 3 को मैं ऐसे लिख सकता हो बिटा x less than 3 और x greater than equal to 3 यहाँ पे minus आजाएगा यहाँ प्लस आजाएगा अगर आप check करोगे तो differentiable नहीं है बिकर जब इसका lsd निकालो होगे आप यहीं से differentiation करो माइनस बनाएगा rsd प्लस बनाएगा derivative करोगे तो lsd rsd सेब नहीं आ रहे है function is not differentiable so if function is not differentiable hence lmb does not hold plus diagramatically देखना diagram देख लो यह रहा 3 और 0 से 5 के बीच काम करना है 0 पे इसकी value कितनी आ रही है 3 आ रही है 5 पे कितनी आ रही है इसकी value दो आ रही है ऐसा बनेगा diagram इसका ठीक है अब यह देखो यह वे लाइन segment जोड़ी वाई एक दो कितने सारे बन जाएगे है फाइं क्लिर डिफरेंशिव लेगी similarly यह वाला देख लो यह वाला function तो directly में बोल सकता हूं इज़र देखो इस वाले में 1 upon x-1 ने बिड़ा और x belongs to 0 से 2 है तो clearly यह function की domain क्या है all are other than 1 1 तो इसके अंदर आ रहा है तो इसका मतलब 1 पे defined ही नहीं है तो continuous कैसे होगा इस interval में तो function is not continuous 0 से 2 के बीच में बात ही खत्म diagram बनाना चाहो तो बना लो यह रहा x की line 1 इसका diagram x के 0 पे minus 1 आएगा ठेक है और मुझे जहां तक लगता है इसका diagram कुछ ऐसा और ऐसा बनेगा शाहिद तो आप clearly देख सकते हूँ अगर यह रहा 0 और यह रहा 2 0 पे यह value है और 2 पे यह value है कैसे मिला हूँ इसका diagram के लिए आपको maximum नहीं माना चाहिए बहुत अच्छे से लिए जिसके steps होते है इसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्छों बता किया है लमवी के बाद नेक्स्ट एक theorem हमसे बोलते हैं रोल्स theorem ठाए रोल्स theorem सो बच्छों रोल्स theorem ना नौर्मली एक नाम बनाये हैं माकी परस्टनली मैं आप लोगों से जिस्ट करूँ तो रोल्स theorem लागरें mean value theorem ही है मैं आपको बतातो कैसे आपके पास y पराबर fx है और x जो है वो a से b के बीच लाई कर रहे है ठीक है वो ही क्या नाम है मतलब वो ही condition ले लो fx is continuous on this and fx is differentiable on this ठीक है please बच्चो एक्ती knowledge दो में मिल रही है I hope थोड़ी थोड़ी मेरे द्वारा तो चैनल को प्लीज आप वीडियो को जितना spread कर सकते हो उतना spread कीजिए शेकर है तकि maximum बच्चे इसका benefit लेगा है तो वीडियो को pause करो पहले share करो और तीसरी condition एक आ जाती है इसमें क्या fx is equal to fb ok fx is equal to fb इसके बाद बस ये condition एक नहीं आगी वो ही same at least one c belongs to a b such that f'c अब 0 लेंगे एक बाब तो f'c पहले कहादा fb minus fa जोग दोनों equal है थो numerator तो 0 हो जाएगा अरे यार come on guys जब ये दोनों equal है तो 0 आ जाएगा न b और a equal नहीं है ठीक है numerator 0 0 by something 0 so इसलिए ये condition लेगी मैं diagram निकले बता हूँ माल लो कुछ ये a है हाँ ये b है a और b दोनों equal है माल लो diagram ऐसा बन गया sorry ये तो गलती होगे भाईसा a और b को equal रखना है ऐसे कैसे चलेगा बच्चो ये हो गया अब a और b को जोड़ा तो ये बनके horizontal tangent एक tangent ये horizontal एक ही है ये sum c1 हो गया ये sum c2 हो गया 0 आएगा अगर ये line corner point को जोड़के जो line बनी है वो इस tangent के parallel है horizontal tangent पे derivative क्या होता है so you guys that's it आप पता है पेपर में रोल सेरों वर्ड ना यूज़ करें आप तीसरी कंडिशन ले नहीं बद आप अपना लागरेंशी तरह करो कामी खतम है सुपल है ठीक है मैं मैं बोल सकता हूं वैसे अब मैं कराने वाला तुमें बहुत जबरदस सवाल है समझा आएगा देखो करने है पहले इतना अच्छा से लेखो चलो बच्छो स्टार्ट करते हैं कुशन नंबर 20 और 22 यह करा हूंगा यह वैसे मेरी एकनॉमिक्स ओनर सेमिस्टर 1 की बुकलेट है उसमें कुछ पास्टीज में कुशन साही में कुशन है परसली स्पीकिंग यह बाकी जगा भी बहुत जारा हेल्फुल होंगे बढ़िया जबर्दस सवाल है अभी तक बहुत डिरेक्ट कोशन कर ले लाग रहे हैं इंच के रोल्स के यह तो चक्ते फट्टे है देखो suppose that two function f and g are differentiable on interval a b भाई सब differentiable और continuous दे रहे हैं बढ़िया मज़ा है f a equal to g a f b equal to g b a show that there is at least one point between a and b a or b के बीच में definitely कम से कम एक point होगा जहां पे tangent होंगे f और g के parallel होंगे बोट पे करेंगे तमीज से ठीक है देखो सबसे बहले क्या given है पहला point f is continuous on a b ठीक है f is differentiable on a b ठीक है वो close लिखा है वो open ही होगा ठीक है उसके बाद तीसरा point g is also continuous on a b चौता point g is differentiable on a b ठीक है fine आगे f a equal to g a दे रखाए और f b equal to g b दे रखाए यह question में given है अब थोड़ा सा दिमाग लगाओ इन सबको यूज करके इसने बोले tangent equal होना चाहिए तो जो function continuous differentiable हो और tendency की बात करे तो दिमाग में क्या आती है lag दे में वाली थे रहो simple तो इसमें जो LMB hold करेगी पूरी अंग्रेजी लिख दे न since at least one c such that f dash c equal to this ठीक है so at least one c a b such that f dash c is equal to f b minus f a upon b minus a second f dash d equal to f b minus f a upon b minus a second second clear है fine okay I am sorry अब mistake g a आते दोगे न f की g dash d equal to g b minus g a upon b minus a वाइस आप मुझे भी गलती हो सकती है ठीक है ज़्यादा चौड़ा मत हो दो ठीक है ठीक है देख लो फाइस एक्वेशन नपर टू दे दो अच्छा यूजिंग दिस इन एक्वेशन वन वाटापन f dash c अगर मैं f b की जगा g भी डाल दूँ और f a की जगा g ये डाल दूँ वाइस साब किसके बरबर आगे अब अगर दो फांक्छन के derivative किसी point पे equal हो रहे है इसका मतलब क्या है उनके tangent आपसे parallel है कम से कम एक ऐसा point है तो यह c के एक value है क्या कम से कम एक c यहां पर 2-3 c भी हो सकते हैं यहां पर 2-3 d भी हो सकते हैं एक एक भी हो सकते हैं हो गया इंस प्रूफ derivatives at x equal to c of f and derivative at x equal to d of g equal means the tangent are parallel at x equal to c for f and at x equal to d for d at x equal to d for g and where c and d are not unique meant that they can be more than one hence proved यार एसी छोटा से एक example अगर मैं एसी लेना चाहूं मतलब a और b के बीच में अगर मैं दोनों को बनाना चाहूं एक यह बनाया माल लो और एक माल लो ऐसा बनाया कुछ इस तरीके के बने तो देखो ना पैरलर आ सकते हैं ने टैंजन्ट यह f का डाइगरम हो गया g का होग बहुत सारे चीज़े बन सकते हैं अगर बिटेट ठीक है I hope this question is clear to you अल्ला कुशन जब अदस्त है मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा सवाले बाला पहले पढ़ा दो उनको ठीक है आसपास की जितनी डिस्टर्मेंट से उसको हटा दो फोन रख दो साइलेंट में ठीक है यह सुच अफ कर दो बहुत ध्यान से देखना है या लगोशन आवलो ऐसे दो रिकॉर्डी में दुबारा देखना है and f has three zeros in the interval इसके बीच में तीन points लाए करेंगे जिसमें function zeros आ रहा होगा show that f double dash has at least one zero in a b नहीं है न समझ में तब भी तो करा रहो देखा उप ध्यान से ओके fresh page देखेगा f double dash is continuous okay f double dash is continuous on a b बच्चो इस बात सुनो ध्यान से अगर derivative इस interval में second order derivative इस interval में अच्छा उसके लावा क्या बुलावा है let alpha 1, alpha 2, alpha 3 like between this where f alpha 1 and and please अपने आप इस तीन वाला गला होंगे ठीक है तो तीन ऐसे x होंगे जहां पर function की value 0 होगी ठीक है यह भी मुझे की बन है मुझे बताना है कम से कम एक ऐसा नंबर होगा इस interval में जिस पे second order derivative भी 0 आजाए ठीक है अब second order derivative function पहाना है तो पहले second order derivative से first order पहाएंगे फिर first order से function पहाएंगे ठीक है होता है इसका मतलब होता है एंटी derivative जो उसका है वो differentiable होगा है नहीं समझें कि इता देखो मैंने तुम एक सवाल कराया था fx root 1-x2 इसकी differentiability चेक करने के लिए तुमने derivative किया यह आया और तुमने मुझे बताया सर यह जो interval होगे न माइनस 1 से 1 इसपे यह defined होगा अगर इस interval पे यह derivative defined है तो जिन x पे function चाहे वो function हो derivative हो कुछ भी हो जिन x पे वो defined होता है उन x फे उसको continuous कहते है इसका मतलब इन x पे इस interval में यह derivative defined है इस interval में यह derivative continuous है ठीक है? अच्छा, बट हमने इसकी continuity पर तो कहीं नहीं, हम तो इसकी differentiability देख रहे थे भाई, यह तो हमने क्या पाया? जिन x पे derivative defined आता है, उन x पे उसका anti-derivative यानि की function differentiable कहता है, जिन x पे derivative defined आता है, और जिन x पे derivative continuous आता है, उन x पे उसका anti-derivative यानि function anti-derivative समझते हो, इसका integration, f x होगा, differentiable कहता है, ठीक है, नहीं समझ में है, दुबारा सूल रहे फिर, देख वागे, इदर देखो, अब, f double dash is continuous, on this means, means, what, क्या के point निकले, अगर ये continuous है, तो इसका anti-derivative, f double dash का anti-derivative क्या होगा, f dash is, differentiable on, अभी फिलाल मैं close ही ले रहा हूँ, बाद में open लगा दूँ, differentiable on, बोल सकता हूँ, बाई, जब derivative continuous है, तो उसका anti-derivative, differentiable के लाएं, अच्छा, f dash is differentiable, अगर function differentiable होता है, तो उसे continuous में तो कहते हैं, that means, and, f dash is continuous also, बोलो, simple, अब दिवारत चलूँ में, मैंने second order derivative से ये second order derivative की continuity से ये बताया कि उसका first order derivative differentiable है, अगर कोई function differentiable है, तो वो continuous हो गई होगा, ये तो rule होता है गाई, अब अगर derivative continuous है, इस interval में बाई सामय मैं बता रहा हूँ, derivative की continuity implies उसका anti-derivative is differentiable, hence, and, f is differentiable, और अगर function differentiable है, hence, and, f is also continuous on a, बाई साब इसकी continuity के बाई से इसका anti-derivative differentiable, कोई चीज differentiable तो continuous also, एक derivative अगर continuous है, तो उसका anti-derivative differentiable हो जाएगा, और अगर उसका anti-derivative differentiable है, तो कोई function अगर differentiable है, तो continuous भी कहलाएगा, खतम, सवाल खतम नहीं है, बहुत कुछ रहता है, ये तो मैंने इन सबसे निकाला है, आप differentiable में open bracket यूज कर सकते हैं, बट फिलाल अभी मेरे को आगे तक जाना है, क्योंकि differentiability continuity से मुझे differentiability बतानी है, differentiability से continuous बताना तो मैंने close लिया है, बाकि जब rolls आगर रेंज वगरा इसकी वो value जिस पे 0 आजाए, और कोई चीज जब continuous और differentiable होती है, तो उससे कुछ 0 आजाए, वो हमने पढ़ा rolls theorem में, उसका derivative 0 होता है, rolls theorem में, f-c क्या होता है, rolls में, 0, so मैं अराम अराम से बहुती तमीज से करूँआ सवाल, प्लीज ध्यान से देखते चलेंगे, शुरुवात करेंगे, f से, फिर जाएंगे f' पे, फिर जाएंगे f'' ठीक है, have a look on it, ध्यान से देखना, ठीक है, मैं अराम अराम से देखा हूँ, बचो, शुरुवात करते हैं, सबसे पहले मैंने लिया, मै ठीक है, and alpha 2 से alpha 3, ठीक है, अराम अराम से देखते हैं, और यह alpha 1, alpha 2, alpha 3, तीनों इसे भी के बीच में लाएगा, पहले इस पे आते हैं, अगर बच्चो, function a और b पे continuous है, differentiable भी है, तो उसके बीच की value में continuous होगा, simple है, so, सबसे पहले, यह given है, f is continuous on, this, and f is differentiable on, this, so, using row theorem, f, dash, row theorem, at least, 1, beta 1 ले लो, belongs to alpha 1, alpha 2, such that, f dash, beta 1, 0, बोलो, होगा नहीं, f dash, beta 1, 0, ठीक है, अच्छा, मैंने row theorem की apply करी, अगर मैं alpha 1, alpha 2 ले रहा हूं, तो तीसरी condition मेरी row theorem की यह है न, hold कर रही है, मैंने लिखी नहीं, बढ़ाई होप, आप समझ गए हो, तभी row theorem apply होगी न, तीसरी condition, so f dash, beta 1, 0, similarly, for, तुम लोग मत लिखना, similarly मैं यह सब मैं direct लिखना हो, इसके लिए भी क्या condition हो जाएगी, some beta 2 belongs to alpha 2, alpha 3, ठीक है, पूरा पूरा वही कहानी, f dash, beta 2 भी क्या आजाएगा, 0 आजाएगा, clear होगी बात यहाँ, यही पूरा सब कुछ लिखते भी आओगे, यहाँ पर third condition में, f alpha 2, alpha 3, 0 लेलोगे, given and बच्छो, ठीक है, अच्छा, clear laser आ रहा है, beta 1, beta 2 से छोटा है, क्योंकि beta 1, alpha 1 से alpha 2 के बीच में लाई कर रहा है, alpha 1, यह दे रहा है, इस interval में beta 1 लाई कर रहा है, ओ भाई साब, यह क्या हो गया, चल जा, यह तो मिट गया, कोई रहा है, आगया, sorry, ठीक है, alpha 1 जो है, वो alpha 3 सबसे बड़ा है, इस interval में, beta 1 लाई कर रहा है, इस interval में beta 2 लाई कर रहा है, तो definitely यह condition होगी, तो मेरे को एक condition होगी, तो मेरे को एक condition और मिलगे क्या, f dash beta 1 भी 0 आ रहा है, और f dash beta 2 भी 0 आ रहा है, अगर यह दोनों मेरे पास 0 आ रहे है, और f dash continuous और differentiable भी है, तो f dash में भी अलग से roll से लुग सकती है, ताकि हम f double dash तक पहुच पाएं, I hope समझ में आ रहा है आपको, ठेक है, बचो मुझे इसलिए खुशी हो रही है, कि मुझे तुमारे अंदर से कुछ curiosity हो रही है, मुझे लग रहा है तुम सोथ रही है, yes sir, कुछ होगे, no sir, नहीं आ रहा समाझ में, प्लीज मैं नौ वालो भी धहन निदर भी एस वालो भी धहन दे रहा हूँ, नौ वाले प्लीज रिवाइस करो, तो सोन में आगा तुमारे अच्छा सोना, अब f dash पर आते हैं, f dash is continuous on, beta 1 से beta 2, second, f dash is differentiable on beta 1 से beta 2, and f dash beta 1 और f dash beta 2, बच्छो क्या है मेरे पास? 0, अभी निकाला, नुच्छो, hence, there is at least one sum lambda ले लो, belongs to beta 1 से beta 2, such that, इसका derivative, 0, rolls hold करेंगे निस लिए, लिए सकते हैं, अब अगर lambda, beta 1, beta 2 के बीच में है, beta 1, alpha 1, alpha 2 के बीच में है, beta 2, alpha 2, alpha 3 के बीच में है, and, alpha 1, alpha 2, alpha 3, a से b के बीच में है, hence, lambda is also lying between, a से b के बीच में, भाई, lambda इसके बीच में है, ये दोनों इनके बीच में है, और ये तीनों के तीनों, a और b के बीच में है, hence, ये तो प्रूफ करना था, कम से कम कोई, ऐसा x आए गा, a और b के बीच में, जिस पर second order derivative, 0 होगा, root मतलब, x की वो value जिस पर function, 0 अंसर, मैंने डाला आवा है, root तो polynomial का question, sorry, video डाला आवा है, YouTube पे, देखा तुमने होगा नी, देख लो बच्चो, ये चैनल, बहुत काम का आप लोग के लिए, तो please, इसको फैलाओ हर जगा, ता कि मेरा और मन करे, मैस के, जितने फंडे मेरे अंदर, दबे पड़े हैं, ठेक है, मन निकालू आपके आगे, काफी फंडे मेरे खुद के बनाएवे, खुद पड़ा, और बहुत सारी, N number of things, मैं आप लोग के सामने निकालू, तब ही मज़ा हैगा, जब मुझे आप लोगों से respond मिलेगा, अच्छा बुरा जैसा भी, बट respond मिलना चाहिए, ठेक है, तो I hope, आपको ये समझ में आ गया होगा अच्छा से, ठेक है, तो आज की class में इतना ही पढ़ेंगे, चैनल को प्लीज, जो इस सारे यूटूबर कहते, like करो, subscribe करो, share करो, and please इसको जितना फैला सकते हो, फैला दो, thank you so much, नमस्ते, बाई बाई